नमस्कार दोस्तों, स्पोर्ट्स की दुनिया में आप सभी का स्वागत दोस्तों आज हम बात करेंगे इंडिया वर्सेज ओश्टेलिया के मद्ध तीन मैचों की जो ओडियाई स्रंकला खेली जा रहे है उसके तीसरे मैच की पूरी हाइलेट्स के बारे में तो तो पहला मैच वान खेड़े मंबई के अंतरगत खेला गया जिसके अंतरगत उसके बात तीसरे मैच जो एहम एक तरीके से फाइनल की तरह खेला जा रहा था वो मैच जो दोस्तों चेना स्वामी स्टेडियम बैंगलूरू में तो दोस्तो एक बार फिर से ओस्टेल टीम ने टोस जिता और इस बार ओस्टेल लाई टीम ने टोस जीत कर पहले बैटिंग का फैसला लिया तो दोस्तो ओस्टेल लाई टीम के सलामी बल्ले बाज डेविड वारनर और एरून फिंच कुछ खास नहीं कर पाई डेविड वार्नर ने तीन रन बनाए एरून फिंच ने गुनिस रन उसके बाद दोस्टो इस्टीन में स्मित और लाबू चाने के बीच पिछले मैच के तरह इस बार भी एक बहुती अच्छी साज़ेदारी हुई जिसके अंतरगत इसटीन में स्मित ने 131 रन बनाये यानि कि इसमित ने समीत में सतक लगाया जो पिछले मैच में दो रनों से चुग गये थे उस खामी को यहाँ पे पूरा किया और दोस्टो लाबू चाने ने भी पिछले मैच में 44 रन के नीजी स्कोर पर अर्षा तक से चूग गए थे और इस मैच में भी उसको पूरा किया 44 रन बनाके अपना अर्षा तक यहाँ पर पहला अंतराश्टी अर्षा तक पूरा किया लाबू जाने ने भी उसके बाद दोस्तों फिर से एक बार उस्टेलिया टीम बिखर गई इस टार्क ने 0 रन बनाया अलक्स कैरी ने 35 रन बनाये टर्नर ने 4 रन एस्टन अगार ने 11 रन और कमिंच ने 0 रन बनाया उसके बाद दोस्तों एडम जमपा और हैजलूल ने 1 एक रन बनाया इस तरीके से उस्टेलियाई टीम ने 50 आउरों के अंतरगत 286 रन बनाए नो विकेट के नुकसान पे जिसके अंतरगत भारतिय टीम ने 27 एक्स्टर रन दिये और भारतिय टीम के और से सबसे सपल गेंदवाज मौमा समीर है जिन्होंने 10 आउरों में 63 रन देकर 4 विकेट हासि जिसमें दो सपलता है यहाँ भी हासिल की उसके बाद दोस्तो टीम इंडिया को यह मैच जीतने के लिए और यह सिरी जीतने के लिए 277 रन का टारगेट मिला तो दोस्तो भारतिय टीम की और से सलामी बल्लेबाज रोहित सर्मा और लोकेस राउल आए तो उसकर धवन में एक स्यांदार सतक लगाया इस सतक के चलते रोहित सर्मा को मैनोबदा मैच दिया गया दोस्तो लोकेस राउल ने एक मात्र गुनिस रन बनाए उसके बाद विराट कोली ने भी एक विराट पारी खेली और अंत तक अपनी टीम को बहुती विजाई पहुँचाने में उन से यह ने भी बहुती ताबड तोड बल्ले बाजे की 35 अवरों में उस्वरी दोस्तो 35 गेंदों में 44 अन बनाए और मनिस पांडे ने भी चार गेंदों में दो चोके की मदद से 8 अन बनाए इस तरीके से टीम इंडिया ने मात्र 47.3 अवरों के अंतरगा थी इस 289 रन का टा देखा जोगा उस्टेलिया टीम के और से हैजल उड एस्टे नागार और एडम जंपा को एक एक साबलता मिली इसके अलावा किसी ने किसी भी खलाडी ने कोई खास परदस्त नहीं किया तो दोस्तों ये थी थी थर्ड इंडिया वर्सेद उस्टेलिया मैच के पूरी हाइल दोस्तों पूरी तरीके से यहाँ पर उस्टेलिया को भी एक बार पचाड दिया है लगातार भारतिय टीम जो है चार सिरीज जी चुकी है अगर दोस्तों आप इस भारतिय टीम के परफोर्मेंस से कुस है तो कमेंड बोक्स में इंडिया टीम जरूर लिखे और इस मैच के जिस भी खिलाड़े के खेलने आपको परभावित किया हो चाहिए वो विराट कोली हो रोईस्तरमा हो या फिर इस्टिन मिस्मित हो या लाबू चाने हो या फिर मुहमत समी की च्यार विकिते हो तो दोस्तों आप उस प्लेयर का नाम कमेंड बोक्स में जरूर लिखे तो दो लाइक चैनल को सब्सक्राइब और बैल के आइगन को दबाके और नोटिक्रेशन को उन भी करने है